नहीं सर मेरा भी इंटरेस्ट है उसमें वैसे लेकिन maybe towards the end discuss करते हैं।
हाँ चलिए, एक बार डिटेल डिस्कस करेंगे, उस पर ब्रेन करेंगे, क्योंकि मैं उस पर आगे बढ़ रहा हूँ तो आप सब लोगों का और वो हम सभी करेंगे, क्योंकि हम और आप चारों ही लोग ऐसे हैं जो वन मैन आर्मी हैं। रादर हमारे पास तो चलो फिर भी कुछ टीम है पीछे बट वन मैन आर्मी को इस समय पे लोग अपने पास हायर करके काम चलाना थोड़ा रिस्की है।
हम्म हम्म।
तो एफिलिएट मार्केटिंग को ही यूज़ किया जाए, लोग घर बैठे हैं, अपना काम घर से कर सकें। सिस्टम बहुत स्ट्रेंथन हो गए हैं आजकल। लोगों अवेयर भी हो गए हैं तो कर सकते हैं उसे। चलिए तो ये A W S management console है। इस कंसोल में आप देखेंगे ए डब्ल्यू एस की इतनी सर्विसेज़ हैं। Compute, satellite, security, identity and compliance, जितनी भी साइबर कंप्लायंस हैं, सारी कंप्लायंस ये देते हैं।
Okay.
Cyber management and governance देते हैं। आप देखेंगे कंप्यूटेशन देते हैं, सैटेलाइट सर्विसेज़ देते हैं, cost management online, database online, server hiring online, media services online, front end web and mobile services, my god, A R and V R भी दे रहे हैं। मतलब कुछ नहीं छोड़ा इन्होंने, इतना तगड़ा काम है इनका और इतना इनक्रिप्टेड है कि इनकी हैकिंग करना बड़ा मुश्किल है। तो ये देखो, आधी चीजें तो हमें भी नहीं पता, आधी क्या बहुत सारी चीजें नहीं पता। तो हमें क्या करना है, यहाँ कस्टमर एंगेजमेंट हमारा एक काम है जहाँ हमें बेनिफिट कर सकता है। तो कस्टमर एंगेजमेंट में अमेजॉन कनेक्ट, पिन पॉइंट और सिंपल ईमेल सर्विस। तो अभी सिंपल ईमेल सर्विस की बात करते हैं हम, तो ये एस ई एस कहलाता है, A W S S E S. तो A W S E S में जाके आप यहाँ करेंगे अपना अकाउंट रजिस्टर करने के बाद, अब आप ईमेल भेज सकते हो, मॉनिटर कर सकते हो, यानी कितने क्लिक हुए, कितने ओपन हुए, कितने ओपन नहीं हुए, और ईमेल रिसीव करना, बैक ईमेल रिसीव करने को कॉन्फ़िगर कर सकते हो। इस अकाउंट को आप अपने कंप्यूटर पर आउटलुक एक्सप्रेस या माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक में कॉन्फ़िगर कर सकते हो। वहाँ कॉन्फ़िगर करने के बाद आप एक महीने में बासठ हजार ईमेल फ्री भेज सकते हो बिना कुछ चार्ज दिए, कोई डे लिमिट नहीं है, आप बासठ हजार ईमेल एक महीने में भेजो। बट इनकी जो मॉनिटरिंग है वो बड़ी परफेक्ट है। आपको इनकी जो कंप्लायंस रखनी पड़ेगी कि आप धड़ाधड़ मार्केटिंग के ईमेल भेज दें तो वो ये अलाउ नहीं करेगा। धीरे धीरे आपकी फ्रीक्वेंसी जनरेट करो तो ये सेटअप आपके काम कर सकता है। तो जनरली लोग क्या करते हैं, ये बैक एंड में खूब दे रहा है तो उस पर एक छोटा सा एप्लीकेशन लगा के फ्रंट एंड बना लेते हैं। तो ये जो मेल ब्लस्टर है, मेल ब्लस्टर ने भी क्या किया, AWS के साथ पार्टनरशिप की और इसने एक फ्रंट एंड बना लिया। अनलिमिटेड सब्सक्राइबर्स AWS दे रहा है, बासठ हजार ईमेल AWS दे रहा है। तो इसका अपना कुछ नहीं है, अपनी इसने ब्रांडिंग लगा दी उस पर।
अपनी इसने ब्रांडिंग लगा दी, अब जब भी मेल भेजोगे नीचे तो आप देखोगे कि ये आपको बता रहा होगा कि ब्रांडिंग होगी इसकी। Yes Mail Blasters branding on email and unsubscribe page. तो ये अपनी मार्केटिंग कर रहा है इसके थ्रू, बाद में प्राइसिंग चेंज करेगा। और ये जो रेट है point zero one dollar per thousand email you send, ये भी इन्हीं की प्राइसिंग है, ईडब्ल्यूएस की प्राइसिंग है। तो यहाँ जाने के बाद अब यहाँ पंगे इतने हैं कि हमें करीब दो महीने हो गए इनके साथ कन्वर्सेशन करते करते कन्वर्सेशन करते करते, तब जाके दो महीने में अकाउंट किसी लेवल पे आया है कि आप उससे भेज सकते हो। अदरवाइज आपसे पर्पज पूछेंगे, किस पर्पज से आप मार्केटिंग करना चाहते हो, किस पर्पज से मेल्स भेजोगे, कितनी ईमेल्स भेजोगे एक दिन में। 200 की लिमिट देते हैं पहले, फिर लिमिट बढ़ाने के लिए बड़े पंगे करते हैं, पर एक बार लिमिट बढ़ा दी तो फिर आपके लिए परफेक्ट हो जाता है। तो यहाँ से सेंडिंग स्टैटिक क्या क्या देता है ये?
अगर मतलब हम नया अकाउंट आज से खोलेंगे तो ये एक साथ में हमको हज़ार दो हज़ार करने नहीं देगा।
नहीं करने देगा, नहीं करने देगा।
ए डब्ल्यू एस नहीं देगा पर अगर हम मेल ब्लास्टर से करने जाते हैं तो?
मेल ब्लास्टर से भी करते हो तो मेल ब्लास्टर भी कंप्लायंस को पूरी कराएगा, क्योंकि बैकएंड उसको वहीं ले जाना है।
हाँ।
ओके।
तो मेल ब्लास्टर भी मुझे नहीं लगता कि क्यों मैंने अकाउंट उस पर क्रिएट किया नहीं है। तो आ, कई बार ऐसा होता है कि जब पार्टनर आ जाता है ना बीच में, जैसे व्हाट्सएप पार्टनर ले लेता है, तो पार्टनर के लिए थोड़ा सा लीनियंट हो जाता है बैकएंड। अगर मेल ब्लास्टर के साथ उन्होंने कोई ऐसा टाई अप किया है कि वो थोड़ी लीनियंसी है, क्योंकि बीच वाला आदमी थोड़ी जिम्मेदारी ले लेगा, वो आपसे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अंडरटेकिंग ले रहा होगा, कुछ साइन अप करा रहा होगा, तो उसके बेसिस पे अगर वो उसको थोड़ा सा लिक्विडेट कर देता है, डाइल्यूट कर देता है, तो कर सकता है। एक
तो फिर अभी इसमें बेस्ट क्या हमको ए डब्ल्यू एस से हम मार्केटिंग करें या फिर मेल ब्लास्टर से करें? क्योंकि मेल ब्लास्टर से अगर देखने जाता हूँ मैं थोड़ा वो यूज़र फ्रेंडली लगता है।
मेल ब्लास्टर से करो क्योंकि वो यूजर फ्रेंडली है। यहाँ से जाओगे तो आप ढूंढते रह जाओगे। यहाँ आप देखेंगे ये हमने डोमेन आइडेंटिटीज अपनी रजिस्टर की हैं और ईमेल एड्रेसेस हमने यहाँ रजिस्टर किए हैं। ये हमारा ईमेल एड्रेस रजिस्टर हुआ है जो वेरीफाई हो गया, बड़ी मुश्किल से ये वेरीफाई हुआ, बड़े दिनों में ये वाला वेरीफाई हुआ। DK
Sir sorry to interrupt you sir, दो क्वेश्चन हैं।
जी
अभी हम इसमें अकाउंट बनाएँगे तो क्या कुछ क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड वगैरह लगेगा?
एग्जैक्टली लगेगा।
ओके, लेकिन चार्जेस कोई नहीं है आप ये कह रहे हैं?
अभी चार्जेज कोई नहीं है, फ्यूचर में जब आप कोई सर्विसेज इनकी हायर कर लोगे तब वो क्रेडिट कार्ड आपका काम आएगा, पर क्रेडिट कार्ड लगेगा जरूर।
स्टार्टिंग में सिर्फ वो कंफर्मेशन के लिए कुछ फाइव रुपीज़ का ये क्रेडिट कार्ड अमाउंट ये करते हो डिडक्ट।
पांच रुपए का
पाँच या दस का है मेरा कुछ हुआ था मैंने अकाउंट बनाया था कभी।
रुपए का था शायद, वन रुपीज, एक रुपए का का कुछ था।
हम्म? ठीक। हाँ कुछ कुछ का तो था मतलब इतना है मालूम है कि वो एक अमाउंट डिडक्ट करते हैं सिर्फ वेरिफिकेशन के लिए।
अकाउंट वेरीफाई करते हैं, दो रुपए का होता है वो, दो रुपए का है।
हम्म।
तो यहाँ से ये दोनों चीज
सर एक क्वेश्चन था सेकंड आपको कोई डोमेन नेम भी लेना है इसके लिए या बिना डोमेन के भी ईमेल आईडी आप बना सकते हैं?
ये बिना डोमेन के बना सकते हो आप। जनरल आप अपनी ईमेल आईडी उसकी लेके अपनी जीमेल वाली उससे भी यूज कर सकते हो। बट अगर आपका डोमेन डोमेन वाली आईडी है तो आपको ज्यादा बढ़िया है, क्योंकि आप उसे डेडिकेट कर सकते हो। गूगल की आईडी यहाँ से लगाने के बाद इनके अपने इनबॉक्स इतने कॉम्प्लिकेटेड हैं, तो आप आप उसमें जाके जो आपका टेम्पलेट होगा, डिजाइनर होगा, वो इनका कॉम्प्लिकेटेड है, वहाँ जाके आपको गूगल से भी गया बीता है।
हाँ हाँ।
तो यहाँ से आपको सोफिस्टिकेशन नहीं होगा, इजी नहीं होगा।
अच्छा।
तो बेहतर है कि अगर आप डोमेन वाली ईमेल आईडी को लगाओ तो उस ईमेल आईडी के आपके पास पॉप थ्री और एसएमटीपी सर्वर के वो आ जाएगा एड्रेस, उसको उठा के आप अपने आउटलुक में लगा सकते हो।
सर मैं एक बात नहीं समझ पा रहा हूँ अगर मैंने डोमेन ले लिया जैसे क्रॉस क्वाड्रेंट डोमेन है मेरे पास में और उसके साथ मुझे ईमेल आईडी भी मिला हुआ है तो उसको तो मैं आउटलुक में कॉन्फ़िगर कर ही सकता हूँ और उसके साथ एसएमटीपी पॉप भी है तो उसमें मैं अनलिमिटेड ईमेल्स वैसे भी भेज सकता हूँ।
जी। जी। हाँ, उसको हाँ, उससे अनलिमिटेड ईमेल्स नहीं भेज सकते सर।
नहीं सर वो तो डोमेन जब खरीदा था तो उसके साथ में उन्होंने फ्री सर्विस दी है मेल की।
हाँ, तो वो आप जब भी उससे मेल भेजोगे तो आपकी 100 मेल पर घंटे के बाद वो 100 से ज्यादा पे आपका अलर्ट लगा देगा, वार्निंग लगा देगा।
अच्छा।
हाँ, उस पर एक लिमिट होती है हमेशा।
ओके ओके।
आप चेक कर लेना, क्यों मैंने, मैं, मेरे पास दो ईमेल आईडी हैं, तो एक ही
अच्छा मैंने गो डैडी से लिया था।
हाँ, मैंने भी गोडैडी से लिया था, पर वो अनलिमिटेड नहीं जाने देता।
अच्छा।
एक बार ट्राई कर सकते हैं आप, अनलिमिटेड नहीं जाने देगा आपको ईमेल्स हंड्रेड की। अदरवाइज क्या होगा, वो ईमेल तो फ्री आ जाता है, अगर सारे लोगों को वहाँ से मिल जाएगा तो ये जितने ये सर्वर हैं एसएमटीपी सर्वर, इनकी तो दुकान चलेगी नहीं,
हाँ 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 हाँ
इनसे कोई क्यों खरीदेगा। जब हमें डोमेन के साथ एक ईमेल मिल गया, उससे अनलिमिटेड भेज दें, तो फिर ये सारा सेटअप हम डिस्कस कर रहे हैं, ये इसकी जरूरत नहीं है।
हाँ हाँ।
तो वहां क्योंकि ट्रैफिक बहुत हाई ना जाए इसलिए वहां उसे लिमिट करते हैं, वो या कुछ जो भी लिमिट होगी आपकी जिस प्राइस में दिया गया होगा वो हमें वहाँ लिमिटेड होगा।
ओके।
तो एक तरीका ये है। अब यहाँ हमने ये डोमेन और ईमेल आईडी रजिस्टर कर दिए।
यहाँ मेरा एक D K I M status अभी भी पेंडिंग है, इसको बड़ी कोशिश से लगे हुए हैं। अब यहाँ सेंडिंग स्टैटिक्स आप यहाँ से कर सकते हो। ये आप देखेंगे कि अभी मेरा सेंडिंग कोटा है 5000 ईमेल्स पर 24 आवर्स पीरियड। पहले मुझे इन्होंने 200 ईमेल दिए थे, 200 ईमेल की अभी हमने 5000 ईमेल जो 62,000 लिया, तो अभी 5000 ईमेल्स पर 24 आवर्स में लिया तो हम 5000 एक दिन में भेज सकते हैं। अभी तक कोटा यूज्ड कितना हुआ, 0%। और मैक्सिमम सेंड रेट क्या होगा, दो ईमेल पर सेकंड। तो एक मिनट में हम 120 ईमेल भेज सकते हैं। एक घंटे में हम बारह पंजे साठ यानी 6000 ईमेल, मतलब अगर हम सारी ईमेल एक घंटे में भेजना चाहें तो भी वो एक घंटे में निकल जाएँगे।
तो ये सब सेम इसमें भी होगा मेल ब्लास्टर में भी तो फिर?
एग्जैक्टली, वो सब वहाँ भी होगा।
ओके ओके तो फिर मतलब अगर मुझे वन शॉट में वेबिनार रिमाइंडर जैसा डालना है छः बजे का तो वो सबको छः बजे ही ट्रिगर नहीं होएगा।
हाँ
कुछ लोगों का फिर साढ़े छः तक होएगा फिर सात तक होएगा वैसा होएगा।
हाँ, डिपेंड करता है, थोड़ा सा तो लैगिंग रहेगा, टाइम लैगिंग थोड़ी बहुत रह सकती है। अब ये आपके पास यहाँ एक रेपुटेशन डैशबोर्ड होता है आपका।
ओके ओके
रेपुटेशन डैशबोर्ड आपको बताता है कि आपका अकाउंट कैसा है, हेल्दी है, अनहेल्दी है। अगर आप धड़ाधड़ मेलें ठोकते जा रहे हो और मेल स्पैम में जा रही है, कहीं से कुछ रिपोर्ट हो रहा है या अनसब्सक्राइब हो रहा है, तो वो आपके अकाउंट स्टेटस को यहाँ रिपोर्ट करता रहेगा। और रेपुटेशन मॉनिटरिंग अलार्म लगा सकते हो आप, कहीं गड़बड़ हुई है तो वो आपको बता देगा। ये डेडिकेटेड आईपीज, ये कॉन्फ़िगरेशन सेट, एसएमटीपी सेटिंग, ये सब ईमेल टेम्पलेट्स, इतनी सारी चीजें आपके पास यहाँ टेम्पलेट आप क्रिएट कर सकते हो। ये ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। तो ये एस सर्विस को भी हम फ्री में यूज कर सकते हैं। बासठ हजार ईमेल के लिए हम अपना ईमेल आईडी यहाँ लगा के AWS account create कर सकते हैं। बाकी और किसी सर्विस की जरूरत हमने बहुत कुछ इसमें और कुछ अभी यूज
सर वो एक मिनट सेंडिंग स्टैटिस्टिक्स में जाना। उसका एक स्क्रीनशॉट लेना है।
सेंड यस,
हाँ एक मिनट।
सर ये एसएमटीपी क्या होता है?
ये होता है हमारा Simple
हाँ।
Simple mail protocol
protocol.
हाँ simple mail transfer protocol.
Okay.
हाँ, एक्चुअली होता क्या है रवि जी, जब भी हम ईमेल भेजेंगे तो जैसे आ, हम चिट्ठी भेजते थे तो हम चिट्ठी यहाँ से लेके अपने पोस्ट ऑफिस में डालते थे, छोटा पोस्ट ऑफिस बड़े पोस्ट ऑफिस पर ले जाता था,
सॉरी। हम्म।
ओके।
वो ट्रांजिशन में जाती थी, फिर ट्रांजिशन में जो आरएमएस रेलवे मेल सर्विस है, वहाँ से होके फिर आगे जाती थी, फिर वहाँ से आगे जाने के बाद फिर डिलीवरी पे जाती थी।
हाँ हाँ।
यही पूरा काम यहाँ भी होता है। मैंने अपने इनबॉक्स से भेजा, भेजने के बाद ये किसी एसएमटीपी सर्वर पर लैंड किया।
ओके।
एसएमटीपी सर्वर पर लैंड करने से पहले ये बीच में एक कंप्लायंस का फ़िल्टर होता है, उस फ़िल्टर पास करती है।
ओके।
उसके साथ एक छोटा सा नोटिफिकेशन जाता है कि ये सेफ़ है, गड़बड़ है, क्या है। फिर वहाँ से वो जहाँ जिसको मैंने मैंने आपको भेजा तो आपकी ईमेल आईडी जिस सर्वर पे रजिस्टर्ड होगी या जिस लोकेशन पे आप होंगे, जहाँ आपकी आईपी फॉल कर रही होगी, मुंबई रीजन में फॉल कर रही है, तो वहाँ जाके उधर डिलीवर होगा और वहाँ से फिर आपको डिलीवर होगा।
हम्म।
और अगर उसमें कहीं कुछ स्पैम लगता है, इस पूरे दोनों जगह फिल्ट्रेशन पे, आपको डिलीवर होने से पहले फिर फ़िल्टर होगा।
हम्म,
अगर गड़बड़ है तो वो आपके सीधे स्पैम में लैंड कर जाएगा, के इनबॉक्स में नहीं जाएगा।
ओके।
तो ये पीछे पीछे ये सारी चीज़ें होती रहती है, हमें पता भी नहीं चलता। और इन्हीं चीजों को मॉनिटरिंग हो रही होती है, पीछे एसएमटीपी सर्वर मॉनिटर करता है। एक जीडीपीआर सेटिंग और होती है पीछे, वो जीडीपीआर सेटिंग रेगुलेशंस को मॉनिटर करती है और वो डिसाइड करता है कि कौन सा अकाउंट कितना हेल्दी है। तो जो हम भेज रहे हैं, अगर हमने धीरे धीरे भेजना शुरू किया व्हाट्सएप की तरह ईमेल्स को स्लो और रेपुटेशन बनाई लोगों में, कम लोगों ने आपको अनसब्सक्राइब किया तो आपका अकाउंट हेल्दी होता जाएगा। डाइजेशन लेवल ज़्यादा है आपके ईमेल्स का, आपके कंटेंट का, तो आपका अकाउंट हेल्दी बना रहेगा। अगर आपने जैसे आज बासठ हज़ार की लिमिट मिल गई, पाँच हज़ार पर डे की मुझे मिली हुई है, मैं धड़ाधड़ पाँच हज़ार ईमेल ठोकूं, तो ऑब्वियस सी बात है, या तो लोग पढ़ेंगे नहीं, पढ़ेंगे तो रिपोर्ट करेंगे, अनसब्सक्राइब करेंगे, तो मेरा अकाउंट अनहेल्दी हो जाएगा।
बराबर। हाँ, नहीं।
तो यहाँ ये पूरी एक्सरसाइज पीछे चलती रहती है। तो मार्केटिंग करने से पहले हमें ये पूरा इकोसिस्टम समझ में आना चाहिए कि ये होता कैसे है। अल्टीमेटली लोगों को साइकोलॉजिकल कनेक्ट करने के लिए हमें इकोसिस्टम को बहुत ही ज्यूडिशियसली यूज करेंगे तो ये इकोसिस्टम हमें सपोर्ट करता है।
समझ रहे हैं।
तो ये एक अमेजॉन सर्विस है जहाँ बासठ हजार ईमेल आप रोज भेज सकते हैं। दूसरा मेल चिम्प हमने कल डिस्कस किया था। मेल चिम्प में अगर किसी की कोई क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो हम और आगे बढ़ें।
सर हमारे साथ में जो राहुल करके
आपने बताया कि
राहुल, हाँ जी,
आपने बताया कि सिक्सटी टू थाउजेंड सेंड कर सकते हैं तो आ, ऐसा क्या तरीका है कि ब्लॉक ना हो?
एक थे ना।
हाँ वही तो अभी बात कर रहे थे हम, ब्लॉक ना हो।
अच्छा।
हम अभी जो बात कर रहे थे वो राहुल जी, हम वही बात कर रहे थे कि ब्लॉक ना हो। ब्लॉक, इसमें ब्लॉक नहीं होगा।
इसमें क्या होगा कि स्पैम में चला जाएगा। तो आप अगर किसी आदमी के को आपकी ईमेल अच्छी नहीं लग रही, या आप धड़ाधड़ एक ही ईमेल बिना कस्टमाइज किए, बिना कस्टमाइज कस्टमाइज का मतलब है अगर मैं आपको ईमेल लिख रहा हूँ और आपको सब्जेक्ट लाइन में लिख रहा हूँ happy Diwali Rahul ji we are happy to wish you happy Diwali to you and your family. तो मैंने एक लाइन में, शुरू की लाइन में हैप्पी दिवाली राहुल जी लिखा, वहीं दूसरी ईमेल में मैंने लिखा हैप्पी दिवाली रवि जी, तीसरी में हैप्पी दिवाली रौनक, चौथी में हैप्पी दिवाली गुप्ता जी। तो मैं क्या कर रहा हूं, आप हर एक ईमेल का सब्जेक्ट चेंज हो रहा है, एक ही सब्जेक्ट दूसरी ईमेल को नहीं जा रहा। तो क्या होगा, अब पीछे मॉनिटर लगा हुआ है, वो ये देखता है कि एक ही जैसा मार्केटिंग वाले लोग क्या करते हैं, एक ही सब्जेक्ट लाइन लिखी और हजार लोगों को मेल ठोक दी, तो वो पकड़ लेता है कि एक ही सब्जेक्ट लाइन बार बार अलग अलग लोगों को जा रही है और अभी जा रही है। ऐसा नहीं है कि रोज जा रही हो। अगर रोज आप एक हजार ईमेल भेज रहे हो एक ही जैसी, लोग डाइजेस्ट कर रहे हैं तो वो जाने देगा। पर ऑल ऑफ सडन कोई त्योहार नहीं है, जैसे दिवाली है तो दिवाली पे आपकी ईमेल को कोई रोकता नहीं है, दिवाली पे व्हाट्सएप भी आपके दिवाली विशेष करने को ब्लॉक नहीं करता, क्योंकि उन्हें पता है उस दिन उन्होंने क्रॉलर को छूट दी हुई होती है। तो इस दिन जब आप नॉर्मल डे है और आप धड़ाधड़ मेल ठोक रहे हो तो वो पता कर लेंगे कि आज ये गड़बड़ है, तो इन मेल्स को रोको। और अगर आपका मेल में कस्टमाइजेशन है, पर्सनलाइजेशन है कि हर आदमी का <coughs> लाइन चेंज हो रही है, तो वो इसको धीरे धीरे जाने देगा और वो आपके इनबॉक्स में लैंड करने देगा। एक बात। दूसरा, कभी भी डियर वर्ड को कम से कम यूज करो। आप देखेंगे जितनी भी प्रोफेशनल मेल्स आ रही हैं, ऑफिशियल मेल या जो आपकी कम्युनिटी मेल्स हैं, कम्युनिटी मेल्स का मतलब है अगर किसी कंपनी में आपस में कोई करस्पॉन्डेंस कर रहा है तो वहां डियर यूज करते हैं। बट जनरली जब आप बल्क ईमेल भेज रहे हो तो आपने देखा होगा डियर लग के नहीं आ रहा। डियर एक ऐसा वर्ड है जिसको अगर आपने मार्केटिंग में यूज किया अपनी ईमेल में तो आपकी ईमेल स्पैम में जाके लैंड करेगी। तो आपको डियर वर्ड नहीं लगाना, ऐसे शब्द नहीं लगाने, कुछ जो गिने चुने शब्द जो पहले चलते थे ईमेल्स में उनसे बचो, कुछ नया करो जो कि क्रॉलर्स को पता नहीं है। हेलो, हाय, बचो इनसे भी, कुछ और लगा दो।
सर ये समझ में आया, वो दीपक राजू करके एक डिजिटल मार्केटियर है बेंगलोर वाला, तो वो हमारे को ऐसे एड्रेस करते हैं जैसे कि हमें पर्सनली जानते हैं।
हम्म हम्म है। हम्म।
अरे hello Ravi Kumar, by the way did you get this. तो इवन रॉबिन शर्मा का भी ऐसे ही आता है,
रॉबिन शर्मा का ऐसे ही आता है। आप देखोगे सिद्धार्थ राजशेखर के ऐसे ही आते हैं, आपको बिल्कुल पर्सनल टच दे रहे होते हैं, आपको लगता होगा कि ये मतलब लगता ही नहीं ये आदमी मुझे जानता नहीं।
पर्सनल टच। हाँ,
और ऐसे मेल आता है जब भी आपको लैंड करेगा आप खोल के जरूर देखते हो, और उसमें कुछ रख के भेजते हैं वो, ऐसा नहीं है कि सिर्फ फ्री में भेजते हो।
हाँ, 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 सर एक और अच्छा पीपीटी का प्रेजेंटेशन है साउथ इंडियन प्रेजेंटेशन प्रोसेस करके।
अच्छा।
वो भी बहुत अच्छा पीपीटीज बनाता है उसके फीचर्स भी अच्छे देता है फ्री में काफ़ी कुछ उसने क्रिएटिव किए हुए हैं।
प्रेजेंटेशन प्रोसेस
प्रोसेस हाँ यूट्यूब में आप देखेंगे राम गोपाल का है।
अच्छा।
बहुत अच्छा है इसके भी मेल में हमें वैसे ही आता है।
ये है क्या?
एक मिनट।
पावर
हाँ राम गोपाल का दोनों। ये शायद यूएसए में है कहाँ पे मालूम नहीं बट इनके काफ़ी अच्छे क्रिएटिव प्रोसेस है।
अच्छा।
और इनके फ्री के टेम्पलेट्स भी हैं।
अच्छा अच्छा।
यूट्यूब में काफ़ी अच्छी इनकी ट्यूटोरियल्स है।
हम्म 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 चलो बट
तो इन इनके भी जो मैंने सब्सक्राइब किए हैं तो वैसे ही आते हैं कि हाय रवि कुमार तेरे लिए ये कुछ ऑफ़र लाया हूँ खास ऑफ़र ऐसे वैसे करके बहुत वेरी क्रिएटिव।
हम्म। और बिल्कुल मैंने भी सब्सक्राइब कर दिया ये।
चलिए जी। <laughs> ये क्लॉक नीडल वाला एनिमेशन बहुत अच्छे तरीके से बताता है।
भाषा भी अच्छी है आप देखोगे बात देखो कितनी बढ़िया तरीके से इम्पैक्ट लैंग्वेज है उनकी।
हाँ। इनकी लैंग्वेज बहुत इम्पैक्टफुल है।
हाँ तो बहुत बढ़िया एक नई बात और पता चली। तो ये था हमारा अमेजॉन एईएस सर्विस। इसके अलावा एक और आ, मैंने ऑप्शन ढूंढा है सैंड फॉक्स।
सर ए, एक minute just to request you to hold on. हमारे पास गुड़गावा वाले एक ओल्ड मैन थे ना कोई और राहुल करके वो भी अमेज़न डब्ल्यू एस वाले थे। एक स्टूडेंट था हमारे ग्रुप में
राहुल दो राहुल थे अपने पास यस।
है ना?
राहुल अग्रवाल करके थे।
राहुल अग्रवाल हाँ।
हाँ जी।
तो he is into Amazon web service. मुझे याद है उन्होंने जो एक क्रिएटिव पीपीटी का इमेज बनाया था तो उसमें उन्होंने अमेज़न वेब सर्विस के प्रोटोकॉल्स उसके जो कुछ फीचर्स हैं दिखाए थे।
अच्छा। यस।
I think we can take a coaching from him extra क्या बेनिफिट है क्या है we can request him to enlighten us on that.
चलो सर ग्रुप में आप लिख दो आप अभी लिख दो एक दिन बुला लेते हैं उनको। और अमेजॉन वेब सर्विस में बहुत कुछ जब एक चीज मेरे को मिली है तो मुझे लगता है इतनी सारी चीजें हैं तो कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ और मिलेगा हमें।
हाँ। हाँ।
तो
तो इसमें मैं वो बैठा था एक दिन इसमें तो एक ये पता चला कि हमारे जो टेक्स्ट नोट्स है इसमें ऑडियो नोट्स है तो वो ऑडियो नोट्स को टेक्स्ट में कन्वर्ट करके देगा पूरा।
हम्म। अच्छा।
अच्छा।
हाँ जैसे ऑडियो क्लासेस वगैरह के तो आजकल कैसे इस पे व्हाट्सएप पे ऑडियो क्लासेस वगैरह भी कुछ चलती है तो उसको आपको टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है।
अरे सर जी आपके लिए फॉर्मूला हो गया मैंने जो बोला था ना फ्लो चार्ट बना दो।
तो वो
हर एक का।
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल
तो आपका इसमें सॉल्यूशन आ गया?
हाँ, बिल्कुल ठीक बात है सर। अब
सर स्टेप आप बोलेंगे बस इसका यूज़ करेंगे तो follow the process step one step two बोलते जाएँगे वो टेक्स्ट में होते जाएगा। आप उसका पीडीएफ कन्वर्ट करो हमको भेज दो।
बिल्कुल great great audio note to text
इसमें इसका अलग कॉग्निटिव सर्विसेज़ में इसका कुछ पूरा है, बहुत अंदर अंदर जाके ढूंढना पड़ा।
audio note to text from AWS Amazon transcribe
हाँ ट्रांसक्राइब ट्रांसक्राइब अमेज़न ट्रांसक्राइब में है स्पीच टू टेक्स्ट में का। पर इसका चार्जेस काफ़ी ये है। फ़र्स्ट मंथ कुछ फ्री देता है, उसमें भी कुछ लिमिट है कुछ टाइम के लिए ही, पर फिर जो चार्जेस है वो काफ़ी हाई है इसके।
अच्छा। चलो देख लेते हैं क्या कहता है ये।
ऊपर प्राइसिंग लिखी हुई है।
रवि जी आपने इसका क्या बोला? पावर पॉइंट का क्या नाम बताया?
प्रेजेंटेशन प्रोसेस
प्रेजेंटेशन।
पाल प्रोसेस
राम गोपाल। बहुत अच्छा है बहुत इजी तरीके में बताता है और काफ़ी क्रिएटिव है और उसके कुछ फ्री टेम्पलेट्स भी बीच में ऑफ़र करते हैं।
हम्म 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 हम्म। ये इसकी pricing sixty minutes per month for twelve months free है। उसके बाद
ये कुछ सेकेंड्स मिनट्स और उस पर टाइमिंग ये चार्ज करते हैं।
हम्म हम्म। चलो उसके बाद ये चार्ज करते हैं, ठीक है। पंद्रह मिनट के लिए डॉलर वन, बाकी तो बहुत कॉस्टली है मामला। चलिए ठीक है, ये हो गया। अब दूसरा अगले पे चलते हैं।
कोई सर फ्री फ्री नहीं है कोई फ्री या फ्री में जो करके दे ऑडियो से
है, मैंने सुना है।
गूगल पे है, काफ़ी है, पर वो इतना एक्यूरेट नहीं है।
तो कौन सा है?
गूगल अपना माइक्रोसॉफ्ट का ही है वर्ड में।
ऑडियो फ़ाइल टू टेक्स्ट और
सर उसका मैं फ़ाइल से तो मुझे नहीं मालूम है लेकिन there is a tool called dictation dot I O
हम्म हम्म।
आप उस पर जाइए आप बोलते जाइए वो टेक्स्ट टाइप करता जाएगा सर। आप अभी चेक कर सकते हैं सर.
क्या है?
Dictation dot I O
Dictation dot
dictation dot I O ये रहा।
सर अभी आप कुछ भी बोलते जाइए
अच्छा तो ये अच्छा किसी भी लैंग्वेज में बोलें type with your voice in Hindi oh my God वो हिंदी में भी करता है।
सब कुछ में करता है सर।
डिक्टेशन डॉट आई ओ ये लो जी, बहुत बढ़िया।
हाँ। अभी सर अब आप बोलते जाइए बस।
हाँ अभी शुरू कर देगा ये? स्टार्ट कर।
हाँ सर, ऑल सेलेक्ट ऑल करके नीचे स्टार्ट पे क्लिक कर दीजिए आप।
माइक्रोफोन यस, अभी यूज योर माइक्रोफोन यस, अभी अभी हम कर सकते हैं ये। अभी उसको अंग्रेजी हिंदी समझ में नहीं आई। ये
नहीं नहीं, आप वो पहले सेलेक्ट करिए सर।
ये अभी हम कर सकते हैं। अच्छा वो कर रहा है पहले, तो अभी सेलेक्ट क्या करना है मुझे?
टेक्स्ट है ना सर, वो सब सेलेक्ट करके डिलीट कर दीजिए।
अच्छा ये लीजिए, मैंने ये किया।
अभी सर आप इंग्लिश में ही बोलिए sir.
Just a minute.
The quick brown fox jumps over the little lazy dog.
The quick brown fox jumps over the lazy dog.
Very good sir.
अरे वाह, हो गया काम। तो <clears throat> हाँ, ये तो ये ये वाली फैसिलिटी तो हमारे पास गूगल में भी अवेलेबल है।
<laughs> हाँ सर, गूगल में भी है, ये भी है, ये काफी एक्यूरेट है सर।
ये आ, हाँ हाँ, तो मैं इसको,
तो इनके डिक्शनरी यानी उन्होंने इंडिया के साथ जोड़ के रखी होगी।
हाँ ये तो गूगल गूगल का बैकएंड है। ये देखो मैं आपको दिखाऊं, गूगल में आप कर सकते हैं। गूगल डॉक्स में गए आप <clears throat> तो हम किताबें लिखने के लिए यही यूज करते हैं जनरली। गूगल डॉक्स में एक, जैसे मैंने ये किताब अभी लिखी है, मेरी किताब चल रही है ये, तो झूठी सफलता लड़खड़ाती जिंदगी, मेरी दो किताबें अमेज़न पे ऑलरेडी हैं, तीसरी आने वाली है।
वेरी गुड।
और हमारे जो बैच चल रहा है अभी उसमें से पाँच सात किताबें आ जाएँगी। इससे पहले बैच में कई किताबें अमेज़न पे अपलोड हो गई हैं।
सर ये इतना सारा हिंदी में कैसे टाइप करते हैं आप? बोलते हैं और वो हो जाता है कि टाइप करते हैं, क्या करते हैं?
नहीं, ये तो मेरी लिखा हुआ था कुछ, बहुत कुछ लिखा लिखा लिख रखा था मैंने, कई सालों से कुछ लिखा हुआ था, उसको अब इंटीग्रेट किया है। अब ये
तब मुझे कम
सर लिखा हुआ ये आपने अपने आप ही पीडीएफ बनवाया है या इसका कुछ सॉफ्टवेयर यूज किया?
नहीं, ये तो मैंने खुद ही बनाया है अभी तो। ये सब तो आ, ये इसकी ट्रिक है।
कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग कैसे कर पाया अगर इतना सारा करना है?
अभी अभी करके बताते हैं आपको। ये देखो, अभी कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग यहाँ गए और मेरे को क्या करना है, अब मुझे हिंदी में टाइपिंग करना है। तो गूगल बहुत बढ़िया चीज़ है, थोड़ा सा समझने वाली चीज़ है। हिंदी, मराठी, नेपाली कुछ भी कर सकते हो। और यस, अभी आप कुछ भी बोलो और ये हिंदी में आपको लिख के देगा।
अरे वाह!
किताब लिखनी है तो आप बोलते जाओ, आपके दिमाग में जो कुछ आता है, आपका दिमाग तेज चलता है, हाथ धीरे। तो दिमाग की स्पीड और हाथ की स्पीड को अगर आप मैच करना चाहते हो तो हाथ को बीच में से हटा दो, सिर्फ जवान से बोलते जाओ। और ये गूगल बाबा है जो आपकी बात को आपके कागज़ पर उकेर देगा। और यही नहीं, लिखने के बाद आप उसकी ग्रामर भी चेक कर सकते हो। हिंदी का ग्रामर इंसाइक्लोपीडिया इसके पास है, वो उसको उससे चेक कर देगा। थोड़ी देर में एडिट करने के बाद आप अपने दिमाग की सारी बात कागज़ पे ले आएँगे। ये लीजिए। और ये किसी भी भाषा में लिख सकते हो आप। और साइड में अगर आप चाहते हो कि इसका इंडेक्स बनाता चले तो वो इंडेक्स भी बना देगा। यानी आपको किताब बनाने में मुश्किल से एक घंटा लगेगा। अगर आप बोल के कुछ टॉपिक लिखना चाहते हो, एक छोटा सा ई बुक बनाना चाहते हो कोई लीड मैग्नेट के लिए, तो Lead Generation में लीड मैग्नेट बनाना, एक ई बुक लिखना बड़ा ईजी होता है। तो आपको क्या करना है, मुश्किल से दो तीन पेज के लिए अपना कोई आइडिया बस यहाँ उकेर देना है और वो आपको थोड़ी देर में डिज़ाइन करके आपका लीड मैग्नेट बन जाएगा। उस लीड मैग्नेट को आप अलग अलग चैनल्स पर जहाँ जहाँ आप अपना एड रन करें, वहाँ लोगों को फ्रीबी के रूप में उसे देते जाओ और लोग उस फ्रीबी के चक्कर में आपको अपना सब्सक्राइबर मतलब सब्सक्रिप्शन करते जाएँगे। और एक बार उन्होंने अपनी ईमेल आईडी आपको दे दी तो आपकी ईमेल लिस्ट में वो जुड़ जाएँगे। तो ये गूगल का तरीका है, बाकी सब भी ऐसे ही करते हैं। आप किसी भी लैंग्वेज में बस ध्यान ये रखना है कि हिंदी जब सेलेक्ट करोगे तो वो हिंदी भाषा एच दबाने से नहीं आएगी, वो पूरा स्क्रॉल करके नीचे जाना पड़ता है, तब जाके वो निकल के आती है।
सर ये कहाँ से गए थे आप?
समझा समझा।
यस, ये जहाँ अभी गूगल डॉक्स पे गए हम, डॉक्स पे जाने के बाद टूल्स ओपन किया।
हाँ हाँ। ओके।
टूल्स में जाने के बाद आपके पास यहाँ वॉइस टाइपिंग है, कंट्रोल प्लस एस करके।
ओ ठीक है ठीक।
अब इसमें भी वॉइस टाइपिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है, वहाँ भी एक ट्रिक है कि यहाँ आप जाओगे तो यहाँ लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, यहाँ छोटी सी जगह है, तो यहाँ एच दबाने से हिंदी नहीं आएगा।
हाँ।
मुझे यहाँ बांग्ला, गुजराती, मराठी सब हैं, पूरी अठारह लैंग्वेज है इंडियन। किसी पर भी मैं जाके उसको क्लिक कर लूँगा, उस लैंग्वेज में वो लिख देगा।
हम्म,
लिखने के बाद अपना माइक्रोफोन ऑन करो, क्लिक टू स्पीक करो और धड़ल्ले से लिख दो।
ठीक है।
तो
हिंदी इंग्लिश मिक्स करता है तो कर, करेंगे तो?
अब ये ये, ये भारतीय संस्कृति को नहीं समझता इतना। <laughs> कहता दोनों चीज़ें इकट्ठी। आप आप बोलोगे तो वो लिख देगा, उसको जो समझ में आएगा लिख देगा। एक्चुअली जहाँ उस
देखो हेलो हेलो सर अभी अभी हो गया है। आपने ग्रामर बोला था वो इंग्लिश का वर्ड ग्रामर को हिंदी में लिख दिया।
हाँ।
आपने व्याकरण बोला होता तो व्याकरण लिखता था। अब आप आगे बोलिए आप व्याकरण तो व्याकरण भी लिखेगा।
व्याकरण लिख दिया, देखो ग्रामर, ग्रामर को ग्रामर लिख देगा वो, ये देखो ग्रामर लिख दिया उसने।
लिख दिया।
तो वो हिंदी में रहा है, बोलोगे आप कुछ भी तो ठीक है, आप कुछ भी इंग्लिश में बोलूँगा तो वो इंग्लिश लिख देगा, ये देखो लिखेगा स्क्रिप्ट हिंदी में, क्योंकि यहाँ स्क्रिप्ट आपने उसको बता दिया है पहले कि हिंदी में लिखना है, तो वो उसके बाहर सोचेगा भी नहीं।
वो हाँ आपने बस।
अगर आपको फिर वो इंग्लिश में लिखना है तो वो इंग्लिश में जाओगे। अब आप देखोगे इसको ऊपर आप, मैंने यहाँ जवान जब बोला था तो जवान उसकी समझ में नहीं आता। अगर मैं जवान बोलता, जवान, जवान को देखो वो समझ गया, यानी जवान का मतलब फौज वाला जवान, वो वर्ड उसके पास उसकी हाँ जवान नहीं है, जुबान होता तो शायद वो नहीं लगाता।
डिक्शनरी में पढ़ा है।
ये देखो जुबान उसके पास वर्ड है, जवान वर्ड जो है गलत है, वो ना फौज वाला जवान है ना वो लैंग्वेज वाला जुबान है, तो वो उसने वहाँ उस पर लगा दिया। अच्छा बोलकर मैं देखो उसने, हमें जनरली ये नहीं पता चलता कि बोलकर मैंने एक वर्ड लिखा है और उसने इसको कहा कि गलत है, और हम देखेंगे कि बोलकर किसी भी तरीके से गलत नहीं है। अब ये गलत क्यों है कि बोल और कर दोनों अलग-अलग बताएगा वो। अगर वो मैं अलग बोल कर, तो अब वो उसको गलत नहीं बता रहा बोल कर को देखो, पर ऊपर बोलकर इकट्ठा बोल दिया था। इंसाइक्लोपीडिया इसके पास है, वो उसको समझ नहीं आ रहा, वो कहता है इंसाइक्लोपीडिया उसके पास है।
हाँ।
अगर मैं इंसाइक्लोपीडिया उसके पास है तो वो उसको समझ जाता। तो जहां जहां आपकी गड़बड़ है वो उसको आपको बताता चलेगा, आप थोड़ी देर में उसको करेक्ट कर दो और वो आपकी भाषा बन गई। देखो किताब लिखना कितना सरल है। लोग क्या कर रहे हैं, लोग दूसरों की चीजें पढ़ रहे हैं, पढ़ने के बाद समझने के बाद अपनी भाषा में बोल रहे हैं। जब आप अपनी भाषा में बोलोगे तो वो सारे सामान पलट जाता है और फिर उसका कोई कॉपीराइट नहीं रहता। यानी जनरली अगर बहुत स्पेसिफिक सी चीज नहीं है, जनरली सी चीज को बोलोगे तो आप अपनी लैंग्वेज में बोलोगे तो वो वैसे ही बदल जाती है। तो एक तरीका हम थोड़ा टॉपिक से अलग चले गए, ये आ गया। अब तीसरी बात जो मैं आज आपको बताने वाला था ईमेल के संदर्भ में, वो ये है कि एक तो आज एक्सपेरिमेंट हमने एक नई चीज सीखी कि रौनक ने मेल ब्लस्टर यूज किया। दूसरा एक सैंड फॉक्स ये हमने एक एक्सप्लोर किया है। सैंड फॉक्स ये पेड प्रोग्राम है और जनरली बाकी सारे जो है वो मंथली पैसे लेते हैं। इसने क्या किया, वन टाइम 49 डॉलर लिया और लाइफ टाइम के लिए आपको एक्सेस दे दिया। अब ये लाइफ टाइम के लिए इसने 5000 लोग, 5000 कॉन्टैक्ट के लिए लिए दिया है, बट उसके बाद इसने 4000 कॉन्टैक्ट का मुझे बोनस दे दिया। तो 9000 कॉन्टैक्ट्स को अनलिमिटेड ईमेल्स और लाइफ टाइम में भेज सकता हूं। इतना एक बार की 44 डॉलर इसने मेरे से लिया, 5 डॉलर का इसने मेरे को और डिस्काउंट किया। तो 44 डॉलर में मैंने लाइफ टाइम के लिए अपना ईमेलर ले लिया जिसमें ऑटोमेशन लगा सकता हूं। अब इसमें ऑटोमेशन मैंने क्या किया कि जितना भी मेरा आ, मेल चिंप में मेरे पास कॉन्टैक्ट थे सबको इंपोर्ट मारा। यहाँ मेरी लिस्ट इंपोर्ट हो गई।
लिस्ट इंपोर्ट होने के बाद अब मैं यहाँ स्मार्ट पेज बना सकता हूँ, जिसको हम लैंडिंग पेज बोल रहे थे, वो यहाँ स्मार्ट पेज हो जाता है।
ओके।
तो यहाँ से कोई भी स्मार्ट पेज क्रिएट करो और स्मार्ट पेज क्रिएट करने के बाद ऑटोमेशन लगा दो। तीन चीजें इसमें करनी होती हैं, स्मार्ट पेज बनाना है, ऑटोमेशन लगाना है, और आपको ऑटोमेशन में आपको क्या चाहिए, आप देखेंगे कि ये मेरा एक ऑटोमेशन है। इसमें सबसे पहले मैंने क्या किया है, एक welcome email, जैसे ही इसमें कोई नया कॉन्टैक्ट आया उसको एक welcome email भेज देगा। और welcome email कैसे जाएगी मैं आपको दिखाता हूं मेरी ईमेल आईडी में। वो भी मैंने कस्टमाइज बनाई हुई है। ये देखिए, ये एक टेस्ट ईमेल थी। जैसे ही कोई नया आदमी आएगा तो ये आपको लिखेगा, मैंने क्या किया, अब देखो, हाँ वो टेस्ट लिखा हुआ है, नमस्ते लोकमान जी, इसने नाम उठाया मेरे, जहां भी सब्सक्रिप्शन में मेरा नाम आया हुआ था, जी मैंने लिखा है उसमें, तो ये लोकमान इसने नाम उठाया, नमस्ते और जी मेरा है, बीच में लोकमान इसने ऑटोमेटिक वेरिएबल उठाया, नमस्ते Lokman ji, we are happy to have you with People Trainers the Margdarshan Gurus. और फिर बॉडी में लिखा, we are glad you signed up for our contact list, keep your eye on your inbox, we'll be sending you our best content to benefit you. In the meantime, make sure to follow me on social, click here to know more about us, यानी ये मेरे को यहाँ से वेबसाइट पे ले जाएगा, ट्विटर पे ले जाएगा, फेसबुक पे ले जाएगा, इंस्टा पे ले जाएगा, लिंक्डइन पे ले जाएगा। इतना कोई करता नहीं है, अगर उसने पहला भी दबा दिया तो वो वेबसाइट पे जरूर चला जाएगा। यहाँ से मैंने लिंक दे दिया, वो सीधे वेबसाइट पे लैंड कर जाएगा। अभी कुछ गड़बड़ है लिंक के साथ। हम्म, ऐसे करके आप इसको कर सकते हैं। नीचे ये अपना आ, आपके लिंक दे देगा, ये ट्विटर के इसके ये सब दे दिए इसने, आपका एड्रेस नीचे दे देगा, अनसब्सक्राइबर का बटन दे देगा। ऐसे करके जैसे ये गया, अब यहां आप ऑटोमेशन लगा सकते हो। कैसे ऑटोमेशन कैसे लगेगा? यस, तो यहाँ ऑटोमेशन लगाने के लिए अब क्या करोगे, यहाँ ऑटोमेशन सीरीज बन रही है, तो मैंने इसको क्या किया, मैं एक मिनट इसको ऑन कर दिया मैंने।
सर आपने लिया इसका पेड वर्जन?
हाँ मैंने पेड वर्जन लिया इसका।
तो इसमें ऑटोमेशन में क्या करेगा, तीन चीज़ें होंगी। जैसे ही welcome email गई तो वो आपसे पूछेगा, जैसे क्रिएट ऑटोमेशन सीरीज़, मैं यहाँ एक सीरीज़ और ऑन करता हूँ, नहीं। तो यहाँ क्या किया, start this series after a contact is added to this list. ये जो ऑटोमेशन आप लगा रहे हो ये कब शुरू होगी? क्या आप कोई लैंडिंग पेज बना रहे हो जिसके साइन अप पे शुरू हो, ये ऑप्शन देगा, या आपकी जो लिस्ट बनी हुई है इसमें कॉन्टैक्ट्स की, पीपल Trainers की, उसके लिए ये हो, या कोई माई ये मेरे पास पाँच ऑप्शन पड़े हैं। तो मैं कहता हूँ मैंने एक लैंडिंग पेज साइन अप है, मैंने एक लैंडिंग पेज बनाया हुआ है, उससे जो भी कॉन्टैक्ट आए उस कॉन्टैक्ट को आप यहाँ से ऑटोमेशन देनी शुरू कर दो। अब वो कह रहा है ऑटोमेशन में ट्रिगर बताओ मुझे कब देना है। अब ट्रिगर मेरा यही है कि भैया जब कोई साइन अप कर दे तब वो ट्रिगर है। जैसे ही साइन अप कर दे तो अब मुझे क्या करना है, एक ईमेल भेजना है। वो कहेगा ईमेल को डिजाइन करके दे दो। यहाँ आप ईमेल डिजाइन कर दोगे। इस डिजाइन में आप यहाँ इमेज डाल सकते हो, कोई इमेज आप इंसर्ट कर सकते हो, ये इमेज आ गई। यहाँ आप डेटा इंसर्ट कर सकते हो, डेटा को कलरफुल बना सकते हो, कोई बटन लगा सकते हो, कोई वेरिएबल लगा सकते हो। ऐसे करके आपने इसको डिजाइन कर दिया। अब HTML editor ले सकते हो आप इसका। HTML editor ये इसमें नहीं देगा फ्री वाले में, तो मुझे कहाँ जाना होगा फिर, हम्म यहाँ। तो हम क्या कर सकते हैं, उसके बाद इसको बनाने के बाद प्रीव्यू देख लो कि मेरी मेल कैसी दिखाई देगी। यहाँ आपको ईमेल प्रीव्यू दिखा देगा, मोबाइल पे कैसी दिखाई देगी। आपको डिजाइन चेक हो गया। डिजाइन चेक होने के बाद अब आप टेस्ट ईमेल भेज सकते हो, यहीं खुद पर टेस्ट करके देख लो, और फिर उसके बाद आप इसको सेव करके ऑटोमेशन को जाने दो। जब जब कोई आपके लैंडिंग पेज को देखकर अपना ईमेल आईडी दे देगा, welcome email immediate चली जाएगी। उसके बाद आप इसको बता दोगे, उसके बाद ये दूसरी ईमेल चली जाएगी। ऑटोमेशन को डेज पे डाल सकते हो आप, कितने दिन बाद ये चला जाए, या किसी ने क्लिक कर दिया तो चला जाए, जैसे ही क्लिकिंग आई इसके पास, किसी ने ओपन किया तो चला जाए, तो वो ऑटोमेशन भी इसमें पॉसिबल है। और एक बार की एक्सरसाइज होती है, एक कंपेन रन करने के लिए आपने एक बार एक्सरसाइज कर दी तो वो ऑटोमेटिक जाता जाएगा। जिनकी बात रवि जी कर रहे थे अभी, दीपक राजू और उनकी, वो खुद इसमें नहीं करते, एक बार एक्सरसाइज प्लान कर दी एक कंपेन की, वो अपने आप ऑटोमेटिक जाता रहता है और हमें लगता बैठ आदमी बैठ के कर रहा होता है।
हाँ हाँ हाँ। शेड्यूल कर देते हैं शेड्यूल कर हाँ।
तो ये
सर इसमें वो जो फ्री प्लान है तो उसमें सेंड पर मंथ में वो कुछ लिखा है उसका मतलब क्या वो थ्रोटल्ड थ्रोटल्ड
कहाँ?
उसका फ्री प्राइसिंग प्लान्स में जाएँगे तो
इसके सेंड फॉर एक मिनट, ये रहा।
सेंड फॉक्स के हाँ हाँ। हाँ तो send
Month free plan throttled और sending server normal life time plan में बेटर और
हाँ। डबल ऑप्टिन तो वो दोनों में ले ही रहा है सिर्फ थर्ड में वो नहीं दे रहा।
ये फ्री प्लान में इसका थ्रोटल्ड है। थ्रोटल का मतलब गला दबाया हुआ है, उतने से ज़्यादा आप नहीं भेज सकते।
तो कितना उसका वो उतना उसने नहीं लिखा है इधर इधर।
थ्रोटल्ड का मतलब वही हंड्रेड मेल्स पर पर आवर की होंगी शायद, या पर
गारंटी नहीं होगी वो मतलब जितना दबा गया दब गया और नहीं जा पाया तो बच गया।
हाँ <laughs> नहीं तो गला दब गया तो दब गया।
हाँ वो बच गया तो जो जो चला गया तो चला गया मतलब इसमें गारंटी नहीं है।
हाँ यस।
सर आपने ईमेल ऑटोमेशन में ये नहीं सिखाया आपसे एक शिकायत रहेगी फिर।
तो इसलिए तो आप इधर आए हो सर।
<laughs> ये मेरे को अच्छा लगा।
तो आ, इन सारी चीज़ों को अब जो वीकली शुरू कर रहे हैं ना सर, वो नेटवर्किंग में ये है कि जो चीज़ें आप जैसे लोगों से हमें नहीं मिली, आज इतनी सारी चीज़ें इकट्ठी हो रही हैं। अब एक आदमी ने कोर्स कर लिया, वो दोबारा तो हमसे करने आएगा नहीं।
हाँ।
तो ये नई बात है, उनको कब पता चलेंगी? ये अपडेशन उनको, उनका हक बनता है कि उन्होंने, जिन्होंने कोर्स किया और वो अभी थोड़ा बहुत शुरू किया या उनको प्रॉब्लम आई, तो उन प्रॉब्लम्स को रिजोल्व कैसे करें? सारे लोग तो यूज़ भी नहीं कर रहे होंगे। तो वहाँ आने के बाद जब कुछ चीज़ें और नहीं पता चलेंगी तो उनको अच्छा लगेगा, हमें अच्छा लगेगा कि हम उनको अपग्रेड कर पाए। तो हमने जब शुरू किया था पहले पहले बैच में, हमें भी आधी चीज़ें उस तरीके से नहीं पता थी। तो अभी हमें जो चीज़ें पता चली हैं, जिन चीज़ों पर काम किया है, वो उन लोगों तक पहुँचे। तो <clears throat> ये है। अब इस ऑटोमेशन पे आप लोग या तो मेल मेल ब्लस्टर को यूज़ करो और मेल ब्लस्टर बासठ हज़ार ईमेल ए डब्ल्यू एस पे जाके एक्सप्लोर करो थोड़ा बहुत। तो ये ईमेल को तो एक पक्का बना दो ताकि आपने हफ़्ते में एक कैंपेन डाली और वो निकलती जाए, आपके 100 200 500 लोगों को कहीं ना कहीं छोटा मोटा कम्युनिकेशन जाता रहे। ये एक काम क्या भेजा है लिख के रौनक ने।
वो मैंने इस पे देखा इनका नीचे चैटबॉट था तो उस पे ये लोग का एक एफ था तो उसमें बताया कि वो कुछ सिक्सटी सब्सक्राइबर्स को सिक्सटी मिनट्स में भेजेगा मतलब एक ईमेल एक मिनट में करेगा वो सिर्फ फ्री
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, और उस
हाँ तो वही
प्लान में।
और उसने लिख भी दिया है हमारे रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी के हिसाब से भेजेगा। अगर पे उनका जो ईमेलर है वो अगर ज्यादा प्रेशर में होगा तो वो शायद ना भी भेजे, तो आप उसे ब्लेम नहीं कर सकते कि मैंने भेजा था और गया नहीं।
हाँ।
कि वो थ्रॉटल्ड है।
वो गवर्नमेंट ऑफिस के जैसे है।
मतलब
यस गवर्नमेंट बिल्कुल ठीक।
जैसे
मतलब वो फिर उसका प्राइसिंग प्लान ही लेने का कर करने का है तो।
हाँ बेटर है प्राइसिंग प्लान। और ये जो मैंने महीनों मेहनत की है तब जाके ये वाला मैंने निकाला, ये जो ए डब्ल्यू एस और यस, और रादर इसके अलावा और भी बहुत है, पर मंथली पैसा देना भले ही दस डॉलर लेता हो तो वो बड़ा मतलब औखा सा लगता है कि हर महीने दस डॉलर, यहाँ तो एक डॉलर पचहत्तर रुपए का होता है, उनके लिए तो दस का नोट होता होगा, तो हमारे लिए साढ़े सात सौ रुपये निकल जाएं।
सेंट फॉक्स सेंट फॉक्स
और हमें ऐसा भी नहीं है कि ईमेल से लीड आ रही हो, हमें तो लोगों के साथ कनेक्ट होना है, बस एक छोटा सा ट्रिक हमारा मेल चला जाया करे, इतनी सी बात के लिए हम इतने पैसे अगर हम खर्च करें इस पे तो कोई जायज सी बात नहीं है।
हाँ। कैंपेन के लिए।
ये वाला है लाइफ टाइम है, अगर इसने साल भर भी हमारा काम कर दिया 49 डॉलर में, तो पाँच डॉलर चार डॉलर हमें पर मंथ के आए। हम ये समझते हैं कि शायद ये दस साल ना करे, एक साल भी कर देगा तो ठीक है, अपना काम निकल गया। अगर हमारे हज़ार पाँच सौ लोगों को कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश हो रहा है तो ठीक है, तो आप ये कर सकते हैं। अभी इन्होंने पाँच हज़ार था, इसने मेरे को कुछ और तरीके बताए तो उससे नौ हज़ार पे तो पहुंच गया है। फिर अगर मुझे और एक हज़ार लेने हैं तो ये मेरे से दस डॉलर एक हज़ार के लेगा, <clears throat> पर उस लेवल तक आते आते हम उस लेवल में होंगे कि हम उसे आराम से दस डॉलर दे पाएंगे। अगर नौ हज़ार कॉन्टैक्ट हमने ऐसे कर लिए जो हमारे साथ कनेक्ट हो गए, तो फिर हमें बहुत ज़्यादा नहीं लगता कि इतने लोग होंगे तो आपके उसमें कस्टमर्स भी होंगे, कन्वर्जेंस भी होंगे, इजी होगा।
पर इसमें फिर समझो मेरा एक बढ़ गया, अगर सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड एंड वन हो जाएगा तो फिर वो मेरा डायरेक्ट नेक्स्ट प्लान पकड़ लेगा।
हाँ, फिर नेक्स्ट प्लान पकड़, वो पकड़ नहीं लेगा, वो आपकी परमिशन से लेगा, आपको वो अलार्म देगा कि आपके थाउजेंड हो गए, अब आप नेक्स्ट पे बढ़ सकते हैं,
हम्म। तो फिर वो मतलब फिर मुझे और टेन डॉलर्स करना ही पड़ेगा उसका।
फिर टेन ऑर्डर्स करना ही पड़ेगा तब तक।
नहीं नहीं Raunak Raunak one minute. See most of the companies they will be working on the loyalty program. अगर उस समय में कोई लॉयल्टी प्रोग्राम चल रहा है और उन्होंने आपकी लॉयल्टी देखी, सब्सक्रिप्शन देखा, सब अच्छा लगा, तो they may give you another twenty five thousand for some extra time
अच्छा।
exactly, और
ओके ओके।
या दस हजार दे दे आपको।
ऐसा हो
फिर दस हजार के बाद आपको नेक्स्ट सिक्स मंथ्स या वन ईयर के बाद बोलेंगे चलो भाई अभी आप आ जाओ, मेरे पास टेन डॉलर में और एक ऑफर ले रहे हो। तो they will be giving you loyalty program based on their on their experience, how you are trying to build up your relation with them.
अच्छा। Okay okay.
So it is all subjective.
बिल्कुल सही। हम्म, हम्म, हम्म। जैसे अभी मैंने लिया था, रवि जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, तो मैंने 49 डॉलर पे करने थे, पर मुझे उन्होंने चॉइस दी कि आप 44 डॉलर दे सकते हो, तो मैंने 44 डॉलर दिए।
हाँ
देते ही उन्होंने फिर चॉइस दी कि अगर आप अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर हमारी एड रन कर दो तो आपको हम 3000 और एक्स्ट्रा दे सकते हैं।
हाँ
तो हम तो इंडियन लोग हैं, हमें क्या चाहिए, लोग कर देते हैं, भुगतेंगे अगले। तो, <laughs> तो हमने एक एक ऐड उसका, अच्छा मैंने देखा कि मैंने सिर्फ लिंक लगा दिया ना उसमें, तो भी उसने कंसीडर कर लिया, वो एड रन हुआ नहीं हुआ।
तो मैंने उठा के सोशल मीडिया का उस पर लिंक रख दिया। लिंक रखने के बाद जैसे ही लिंक रखा और उसने मेरे को वो एक्सेप्ट करता गया, उसने एक स्पेसिफिक टाइम लिमिट दिया था कि 24 घंटे में आपको करना है। मैंने वो 10 मिनट में ही कर दिया। करने के बाद उसने मेरे को 3000 सब्सक्राइबर्स और दे दिए। अब आप देखो एक कंपनी 5000 के साथ मुझे 4000 उसने फ्री में दे दिए, 9000 कर दिए, तो जब मेरे दस हजार क्रॉस हो जाएँगे तो भी मुझे कुछ ना कुछ लॉयल्टी प्रोग्राम देगी। तो ऐसे आ, बिल्कुल ओखा नहीं होगा कि एक हो जाए तो वो आपको बंद कर दें, तो वो वो भी लीनियंसी इसमें रख सकते होंगे या रखेंगे, रखनी चाहिए उन्हें। तो
सर बेसिकली क्या होता है they are not investment companies या लोन वाले कंपनी नहीं है कि भाई आपका एक दिन का ब्याज चढ़ जाएगा तो वो ये लोगों को कस्टमर बिल्ड करने हैं वर्ल्ड वाइड तो they will definitely give keep on coming with offers and more automation more features तो उसमें क्या है they will like to induce the customer को हमारे साथ रिलेशनशिप बिल्ड हो।
हम्म। यस बिल्कुल।
क्योंकि वो कट ऑफ़ डेट नहीं रखेंगे कि भाई आपका एक बढ़ गया तो मैं अभी नेक्स्ट प्लान में ले जाऊँगा, आप मेरे को पैसे भरो, वो इतना सब वो स्ट्रिक्ट फॉलो नहीं करेंगे because they are not into that business.
हम्म हम्म हम्म।
पर सर वो इसका फॉक्स का पेड प्लान में तो फिर वो ईमेल्स भेजेगा ना कि उसमें भी वो फिर बोलेगा थ्रॉटल जैसे।
नहीं नहीं भेज रहा है ईमेल, वो तो भेजेगा हंड्रेड परसेंट।
ओके ओके इसका कुछ डेमो क्या आपने कुछ लिया था कि डायरेक्ट फिर किया था?
मैंने तो उसका डेमो तो क्या ली, मैंने उसका वीडियो देखा था, देखने के बाद मैंने पे कर दिया, यूज करना शुरू कर दिया है। और आप लोगों को जब चाहिए तो मेरे को और एक्सपीरियंस कर लेने दो उसको महीने पंद्रह दिन, फिर आप परचेज कर लेना। और इसमें एक ऑप्शन भी देता है कि ये आपको वो लिंक देगा, रीसेलर लिंक दे देगा। अगर मैं मैंने किसी का रीसेलर लिंक लिया था तो उसने 49 से 44 कर दिया, तो मैं यहाँ से रीसेलर लिंक भेज दूँगा तो पाँच डॉलर आपको कम हो जाएँगे, ठीक है, और मेरे को कुछ क्रेडिट और बढ़ा देगा यहाँ से।
हाँ।
तो ऐसे ही आप एक एक करके आगे बढ़ना, जैसे मैं रौनक को दूँ, रौनक आगे रवि जी को दे, रवि जी गुप्ता जी को आगे दें, तो आपको बेनिफिट हो, उनको बेनिफिट हो, ऐसे करके आप ले लेना इसको।
ओके तो इसमें का सब सब जो मेल चिम्प जैसे फीचर्स है वो सब इसमें है सेंडफॉक्स में जैसे रिपोर्टिंग वगैरह लैंडिंग पेज फॉर्म्स हो गया।
तो अभी अब है रौनक, रौनक दूसरी क्लास शुरू हो गई, बातों <laughs> चलिए मिलते हैं फिर दूसरी क्लास अगले
अब क्या? अच्छा सात बज गए। अच्छा।
Thank you ये बहुत अच्छा लगा
करेंगे।
तो क, हाँ कल है फिर नेक्स्ट क्लास
सेंडफॉक्स।
हाँ अभी नेक्स्ट क्लास हमारी कल है, पढ़ते हैं, ठीक है।
ओके okay okay thank you.
Thank you.